मैं आज आपको बताऊंगी कि राजपूती बेस की कटिंग कैसे करते हैं। ये जोड़ का कपड़ा है। मैं पहले कुर्ती की कटिंग करूंगी। तो मैंने कपड़ा ले लिया है और इसको मैंने डबल फोल्ड किया है। अब मैं इसको चार बार फोल्ड कर लूँगी। कपड़े को चार बार फोल्ड कर लिया है। कपड़े को चारों तरफ से बिल्कुल बराबर कर लेंगे और इंच टेप की सहायता से इसका नाप ले लेंगे। मैं अपने लिए कुर्ती साढ़े छब्बीस इंच की सिलती हूँ। कोई कुर्ती छोटी पहनना पसंद करता है तो वो थोड़ा इससे छोटी साइज़ ले सकता है और जो कोई लंबी पहनना पसंद करता है वो इससे लंबी ले सकता है।
Mama.
मैंने इंच टेप से सब जगह निशान लगा लिया है और इस तरीके से भी मैं इंच टेप से निशान लगा लूँगी जिससे कपड़ा बिल्कुल सीधा कटता है। मैंने इसकी ढिलाई चालीस इंच लिए। चार बार फोल्ड करने पे ये दस इंच का होगा, जो कि एक एक इंच दोनों तरफ से सिलाई में चला जाएगा। अब मेरे पास ये गले की कटिंग है, इसकी सहायता से मैं गले की कटिंग कर लूँगी। अब जो खुला हुआ भाग है इसका, वहाँ से अपन कुर्ती के खपचे काट लेंगे। इसे खपचे या फिर मुड्डे भी बोलते हैं। शोल्डर की चौड़ाई है आठ इंच और खपचे की लंबाई मैंने नौ इंच ली थी। तो अब इस तरीके से गोलाई में घुमाते हुए अपन खपचे की कटिंग कर लेंगे। और जो साइड का हिस्सा हमें खोलना होता है, इसके लिए एक प्लान और चार अंगुल के निशान पर अपन कटिंग कर ला, कट लगा देंगे। और अब ऊपर से कपड़े की एक लेयर को अपन उठा देंगे, जिससे कि गले की कटिंग कर सकें। आप चाहें तो आगे पीछे पार्ट को भी अलग-अलग करके कटिंग कर सकते हैं, लेकिन मैं इसी में गले की कटिंग रख के कटिंग कर लेती हूँ। ध्यान रहे, गले की कटिंग करते समय जो नीचे का कपड़ा है वो ना आए, ऊपर के जो दो कपड़े हैं फोल्ड किए हुए वही इसके अंदर आने चाहिए। और हमारी कुर्ती की कटिंग हो चुकी है। ये था इसका फर्स्ट पार्ट, जिसमें मैंने आपको कुर्ती की कटिंग करना सिखाया। मैं आपके लिए इसका नेक्स्ट पार्ट जल्दी लेकर आऊँगी, जिसमें हम कांचली की कटिंग करना सीखेंगे।